भागलपूर की सबसे कम्र उम्र की महिला मुखिया के रूप में जीत दर्जकर आयसा खातून ने रिकॉर्ड बना दिया है। जीत के बाद आयसा खातून ने कहा कि लोगों के मिले जन समर्थन से वो काफी खुस है और अब खुल कर छेत्र का विकास करेंगी। प्रत्यासी बनी और जीत का परचम लहराते वे पुरी बिहार की सबसे कम्र उम्र की महिला मुखिया बन गई है। सबसे गजब यह हुआ है कि भागलपूर की छात्रा है। मुखिया चुनाओ लड़ी थी और जीत गई है। सबसे कम उम्र की मुखिया पुरे बिहार में बनी है और इतिहास रच दिया इनोंने। पंचाई चुनाओं में गाओं का माहौल मुझे ठीक नहीं लगा। मुझे मतलब सपना था कि गाओं के लोगों की मदद करें, गरीबों की मदद करें। इसलिए मैं चुनाओं में खरी उतरी हूं। और सब जनता की सपोर्ट से जीत हासिल हुए है। और मेरे तरफ से पूरे पंचाइँ फतेपूर पंचायत की पूरे जनता को सुवर्यादा करती हूं। और घर में जनता भी बहुत खुस है। छेत्र में रोड नाले नहीं बनवाया गया है। वहां किस्तिती बहुत खड़ाब है। तो मुझने जिस झेतर में मतलब रास्वासय काड कितने जनत्म कन ही बना है इंद्र से बना है वीदृ पेंसट नभाना है इसलिए मैं इस सब इस सब्क्राब करें करूंग। देखे लखी सराय की छात्रा थी 21 साल 6 महने की थी जिनका इतियास था कि सबसे कमर उम्र की मुख्या बनी है लेकिन अब इन्होंने इतियास रस दिया इनके अपती भी हमारे साथ है इनसे बात करेंगे कैसा लग रहा है आपकी जीच चुकी है बहुत खुशी है बहुत खुशी है कि जनता पूरे फट्यपूर पंचात के जनता हमें बहुत इचा सपोर्ट की है और सारे पट्यपूर पंचात को धन्यवाद करता हूं करना है और हर गली कुछें बहुत से गली कुछें फट्यपूर पंचात में जल जमाप का समस्या है उस फट्यपूर पंचात में गाउवर के लोग इनके घर पर जूट चुके हैं और आतिस बाजी भी कर रहा है कि दरहाल लोगों को लोग इनका कितना समर्थन अब भी करते हैं पूरे पांस साल में क्यूंकि इन्हों ने जो जिनको हराया है वो 15 साल से मुख्या बन रही थी तीन टर्म मुख्या रही थी उनको इन्होंने सिकस्त दिये तो बहुत बरी बात है लेकिन और भी समर्थन चा कि और भी अकेले ये कोई काम नहीं कर सकेंगे लोगों के समर्थन के बावजूद ही कोई काम इनका पूरा होता है